हेलो फ्रेंड, स्वागत है आप सभी का हमारे इस यूट्यूब चैनल मेजर Target पर। तो फ्रेंड, जैसा कि आपको पता है कि हम जो है ना प्रत्येक रविवार को क्लास टेन के सभी सब्जेक्ट का मिक्स प्रश्नों का धमाकेदार टेस्ट लेते हैं, जिनमें हम लोग 30 प्रश्न सेलेक्ट करते हैं और 30 में से मात्र आपको 25 सही करके दिखाना है। अगर आप तैयारी अच्छी तरीके से करते हैं, अगर आपको अपना तैयारी जांचना है तो इस क्लास को शुरू से लेकर आखिरी तक ज़रूर कीजिएगा, क्योंकि आज के इस क्लास में हम लोग ऐसे ऐसे महत्वपूर्ण इंपॉर्टेंट प्रश्न को सेलेक्ट किए हैं जो आपके 2023 के बोर्ड एग्जाम के लिए रामबाण साबित हो सकता है। इसलिए क्लास को शुरू से लेकर आखिरी तक ज़रूर कीजिएगा दोस्तों। आप कोशिश कीजिएगा कि एक एक क्वेश्चन का आंसर जो है ना कमेंट बॉक्स में लाइव चैट में कमेंट ज़रूर कीजिएगा। और दोस्तों ये जो यहाँ पे जो 30 ऑब्जर्विव क्वेश्चंस को सेलेक्ट किए हैं ना, ये सभी प्रश्न बहुत इंपॉर्टेंट है जो बोर्ड एग्जाम में 2023 के फाइनल मैट्रिक बोर्ड एग्जाम में 100% देखने को मिलेगा। तो फ्रेंड है फटाफट से वीडियो को लाइक कर दीजिएगा और दोस्तों चैनल पर नए हैं ना तो प्लीज़ दोस्तों चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, साथ में नोटिफिकेशन बेल आइकन आएगा, इसे प्रेस करके जो है ना ऑल पर जरूर सेलेक्ट कर लीजिएगा। और यहाँ पे चलिए शुरू करते हैं यहाँ पे पहले नंबर प्रश्न से, जो कि बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न है। बोर्ड एग्जाम में 100% ये प्रश्न पूछे जाएंगे। प्रश्न एक रहा है कि मानव शरीर की सबसे बड़ा अंग कौन सा है। काफी सिंपल प्रश्न है। तो यहाँ, यहाँ पे आपको बताना है कि मानव शरीर का सबसे बड़ा अंग कौन सा है। तो यहाँ पे ऑप्शन ए में आपको दिया हुआ यकृत या फिर फेफड़ा, और ऑप्शन सी है त्वचा या फिर धमनी। तो फ्रेंड मानव शरीर का जो सबसे बड़ा अंग है ना, यहाँ पे अंग पूछा गया है, तो अंग में क्या हो जाएंगे, त्वचा यानी कि स्किन हो जाएंगे। यहाँ पे सी वाला ऑप्शन जो है ना बिल्कुल ही करेक्ट आंसर हो जाएगा। और दोस्तों यहाँ पे एक प्रश्न पूछे जाते हैं कि मानव शरीर की सबसे बड़ी ग्रंथि कौन है, तो यकृत होते हैं, ठीक है। लेकिन यहाँ पे जब आपको अंग पूछा जाए तो आपको क्या करना है कि त्वचा में टिक कर देना है। यहाँ पे सी वाला ऑप्शन जो है ना बिल्कुल ही करेक्ट आंसर हो जाएगा। अब आइए फ्रेंड देखते हैं यहाँ पे दूसरा नंबर प्रश्न, जो कि बहुत ही महत्वपूर्ण है, बोर्ड एग्जाम में गत वर्ष में काफी बार पूछा जा चुका है। प्रश्न ये करा है कि गैरीबाल्डी पैसे से क्या था, तो यहाँ पे ऑप्शन ए में आपको दिया सिपाही या फिर किसान, और ऑप्शन डी है जमींदार या फिर नाविक। यानी कि गैरीबाल्डी का पेशा क्या था, तो फ्रेंड है ये गैरीबाल्डी पेशे से क्या था, नाविक था, इसे आपको याद होना चाहिए। यानी कि यहाँ पे डी वाला ऑप्शन जो है ना बिल्कुल ही करेक्ट आंसर हो जाएगा। अब आइए फ्रेंड देखते हैं यहाँ पे तीसरा नंबर प्रश्न, जो कि बहुत ही महत्वपूर्ण है। क्या कराए कि यहाँ पे आपको बताना है कि दलित ग्रामवासी पुरुष की कथा कौन सा है। तो यहाँ पे ऑप्शन ए में आपका दिया हुआ है कर्मवीर कथा या फिर आलस कथा या फिर भिखन टोला, और ऑप्शन डी है नील टोला। तो फ्रेंड है दलित ग्रामवासी, जो दलित ग्रामवासी पुरुष है ना उसकी कथा क्या है, तो इनकी कथा क्या है दोस्तों, कर्मवीर कथा, इसे आपको याद होना चाहिए। यानी कि यहाँ पे ए वाला ऑप्शन जो है ना दोस्तों बिल्कुल ही करेक्ट आंसर हो जाएगा। अब आइए फ्रेंड देखते हैं यहाँ पे चौथा नंबर प्रश्न, जो कि बहुत ही महत्वपूर्ण है, बोर्ड एग्जाम में 100% प्रश्न पूछे जाएंगे। प्रश्न ये कराए कि आधुनिक आवर्त सारणी में क्षैतिज कतारों को क्या कहते हैं? तो यहाँ पे ऑप्शन ए में आपको दिया आवर्त या फिर समूह और ऑप्शन सी कोष या फिर इनमें से कोई नहीं। तो फ्रेंड है जो आधुनिक आवर्त सारणी में जो क्षैतिज कतारें होते हैं ना कुछ इस प्रकार, तो इसको हम लोग क्या कहेंगे दोस्तों, इसे हम लोग क्या कहते हैं, आवर्त कहते हैं। क्या कहते हैं, आवर्त कहते हैं। यानी कि यहाँ पे ए वाला ऑप्शन जो है ना बिल्कुल ही करेक्ट आंसर हो जाएगा। और दोस्तों एक प्रश्न भी पूछे आते हैं कि जो आधुनिक आवर्त सारणी होते हैं ना उसमें ऊर्ध्वाधर कतार होते हैं कुछ इस प्रकार, ठीक है, परपेंडिकुलर होता है इस तरह। तो इसको हम लोग क्या कहते हैं दोस्तों, वर्ग कहते हैं। क्या कहते हैं, वर्ग। एग्जाम में ये भी पूछे जाते हैं कि आधुनिक आवर्त सारणी में आ, मतलब आवर्तों की संख्या कितनी होती है, यानी कितने आवर्त होते हैं, तो सात आवर्त होते हैं। और कितने वर्ग होते हैं दोस्तों, अठारह वर्ग होते हैं, ठीक है। तो यहाँ पे आपको क्लियर हो जाना है, जो आधुनिक आवर्त सारणी होते हैं उसको क्षैतिज कतारों को हम लोग क्या कहते हैं, आवर्त कहते हैं। और जो ऊर्ध्वाधर कतार होते हैं उसे हम लोग क्या कहते हैं, वर्ग कहते हैं। अब आइए फ्रेंड देखते हैं यहाँ पे नौ नंबर प्रश्न, यहाँ पे देखिएगा पाँच नंबर प्रश्न जो कि बोर्ड एग्जाम के लिए बहुत ही महत्वपूर्ण है। क्या कराए कि यहाँ पे आपको बताना है कि nine sec square A minus nine tan square A किसके बराबर होगा। काफी सिंपल प्रश्न है, त्रिकोणमिति का है, बोर्ड एग्जाम में बार बार पूछे जाने वाला प्रश्न है, इसलिए यहाँ पे हम लोग सम्मिलित किए हैं। तो सबसे पहले यहाँ पे देखा जाए तो सेक स्क्वायर के साथ नाइन है और टेन स्क्वायर के साथ भी नाइन है, तो दोनों में क्या हो रहा है कि कॉमन नाइन कॉमन आ रहा है। तो यहाँ पे जब नाइन को कॉमन ले लेंगे तो अंदर में क्या बच जाएगा, सेक स्क्वायर ए बच जाएगा, फिर माइनस, और यहाँ पे नाइन, यहाँ पे दोनों में नाइन कॉमन ले लिए हैं, तो यहाँ पे अंदर में इसका भी अंदर में क्या बचेगा दोस्तों, टेन स्क्वायर ए बचेगा। क्या बचेगा, टेन स्क्वायर ए। तो आपको फॉर्मूला पता होना चाहिए। फॉर्मूला क्या होता है दोस्तों, यहाँ पे देखिएगा कि sec square A minus tan square A, ये किसके इक्वल होते हैं, एक के इक्वल होते हैं। यानी कि sec square A minus tan square A बराबर क्या होते हैं, एक होते हैं। तो सिंपली हम लोग यहाँ पे क्या करेंगे कि sec square A minus tan square A की जगह एक दे देंगे। उसके बाद यहाँ पे जब दोनों को गुणा करेंगे तो यहाँ पे नाइन प्राप्त होगा, इसलिए यहाँ पे nine sec square A minus nine tan square A किसके बराबर हो जाएगा, नाइन के बराबर हो जाएगा। उम्मीद करते हैं प्रश्न आपको समझ में आ चुका होगा, ठीक है। अभी तक जो भी विद्यार्थी वीडियो को लाइक नहीं किया ना तो प्लीज दोस्तों जल्दी से फटाफट से वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, और चैनल पर नए हैं ना तो प्लीज दोस्तों चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस करके यहाँ पे ऑल पर जरूर कर लेना है, ठीक है। और लास्ट में हम अपना मोबाइल नंबर देंगे व्हाट्सएप ग्रुप में जुड़ने के लिए, इसलिए क्लास को शुरू से लेकर आखिरी तक जरूर कीजिएगा दोस्तों। अब आइए फ्रेंड देखते हैं यहाँ पे छह नंबर प्रश्न जो कि बोर्ड एग्जाम के लिए भी प्रश्न जो है बहुत ही महत्वपूर्ण है। क्या करा है कि यहाँ पे आपको बताना है कि लाल सेना का गठन किसने किया। तो यहाँ पे ऑप्शन ए में आपको दिया कार्ल मार्क्स ने, या फिर स्टालिन ने, या फिर ट्रॉट्स्की ने, और ऑप्शन डी है लेनिन ने। तो फ्रेंड लाल सेना का गठन किसने किया था, तो ट्रॉट्स्की ने किया था, इसे आपको याद होना चाहिए। यहाँ पे सी वाला ऑप्शन जो है ना दोस्तों बिल्कुल ही करेक्ट आंसर हो जाएगा। अब चलिए फ्रेंड देखते हैं यहाँ पे नेक्स्ट क्वेश्चन जो कि मैथ्स का प्रश्न है। तो यहाँ पे देखिएगा टू साइन अड़तीस डिग्री बटे कोस बावन डिग्री का मान निकाले। बहुत ही सिंपल प्रश्न है, ठीक है। तो इस तरह का प्रश्न जब भी पूछा जाए ना तो यहाँ पे जो लिया हुआ है, दिया हुआ उसको पहले देख लेते हैं क्या दिया हुआ है। टू साइन अड़तीस डिग्री अड़तीस डिग्री बटे, उसके बाद यहाँ पे क्या है दोस्तों, कोस बावन डिग्री है, ठीक है। तो आपको यहाँ पे वैल्यू पता होगा साइन अड़तीस डिग्री का मान कितना होता है, कोस बावन डिग्री का मान होता है, तो ये दोनों का मान आपको पता नहीं। तो यहाँ पे इस कंडीशन में हम लोग क्या करेंगे, चेंज कर देंगे, ठीक है। देखिए दोस्तों दोनों में से कोई एक चीज़ को चेंज करना होता है, या तो साइन अड़तीस डिग्री को चेंज कीजिए या तो कोस बावन डिग्री को चेंज कीजिए। तो चलिए हम लोग जो है ना ऊपर वाला को चेंज कर देते हैं। तो यहाँ पे दोस्तों देखिएगा साइन अड़तीस डिग्री को चेंज करेंगे कोस कोस थीटा में, ठीक है। तो यहाँ पे आपको पता होना चाहिए साइन अड़तीस डिग्री, यहाँ पे इसको लिख सकते हैं दोस्तों साइन नब्बे डिग्री में कितना घटाएंगे तो अड़तीस डिग्री प्राप्त होगा, बावन डिग्री घटा देंगे तो साइन नब्बे डिग्री माइनस बावन डिग्री बटे नीचे में जैसा है ना वैसा ही रहने देना है, ठीक है। मतलब दोनों में से कोई एक चीज़ को चेंज करना होगा आपको, तभी यहाँ पे आपका वैल्यू निकल के आएगा। तो फ्रेंड यहाँ पे देखिएगा टू साइन है ना, तो आपको फॉर्मूला पता होना चाहिए कि साइन नब्बे डिग्री माइनस थीटा बराबर क्या होता है, आपको पता होना चाहिए। साइन नब्बे डिग्री माइनस थीटा बराबर जो होता है दोस्तों क्या होता है, कोस थीटा होता है। और यहाँ पे थीटा कितना दिया हुआ, बावन डिग्री दिया हुआ, तो यहाँ पे हम लोग बावन डिग्री लिख देंगे थीटा के जगह। फिर यहाँ पे बट्टे करेंगे और यहाँ पे कोस बावन डिग्री है तो यहाँ पे कोस बावन डिग्री को लिख देंगे। तो फ्रेंड आपको पता होना चाहिए कि कोस बावन डिग्री से कोस बावन डिग्री कैंसिल हो जाएगा और यहाँ पे आपका कितना बचा, दो बचा, यानी कि आपका दो हो गया आंसर, जो कि यहाँ पे ऑप्शन बी में आपका दिया हुआ है। यहाँ पे बी वाला ऑप्शन जो है ना दोस्तों बिल्कुल ही करेक्ट आंसर हो जाएगा। उम्मीद करते हैं ये प्रश्न आपको काफ़ी अच्छी तरीके से समझ में आ चुका होगा। जब भी इस तरह का प्रश्न पूछे ना वैल्यू निकालने के लिए, तो सबसे पहले आपको क्या करना है कि दो में से दो में से कोई एक चीज़ को चेंज करना होगा। आपको पहले माइंड लगाना पड़ेगा कि यहाँ पे ना तो साइन अड़तीस डिग्री का मान होता है और ना ही कोस बावन डिग्री का मान होता है। तो इसके लिए आप लोग क्या कीजिएगा, यहाँ पे दोनों में से कोई एक चीज़ को चेंज कर, कर देना है। तो यहाँ पे हम लोग क्या किए दोस्तों, साइन को जो ना कोस में चेंज किए हैं। तो यहाँ पे हम लोग क्या किए कि टू साइन टू साइन है तो टू साइन लिख दी, लिख दिए और यहाँ पे साइन नब्बे डिग्री माइनस थीटा कर दिए। तो यहाँ पे आपको अपने खुद से दिमाग लगाना पड़ेगा कि ए, मतलब नब्बे में कितना घटाएंगे तो यहाँ पे अड़तीस डिग्री होगा, तो नीचे में जो रहेगा ना वही सिंपली आपको घटा देना, यानी कि नब्बे में अगर बावन डिग्री घटा देंगे तो यहाँ पे अड़तीस डिग्री प्राप्त हो जाएगा सिंपली। तो यहाँ पे आपका क्या होगा दोस्तों, टू साइन, यहाँ पे देखिएगा टू साइन नब्बे डिग्री माइनस थीटा, आपको पता होना चाहिए कि साइन नब्बे डिग्री माइनस थीटा वो किसके इक्वल होते हैं, कोस थीटा के इक्वल होते हैं। तो यहाँ पे थीटा की जगह कितना दिया हुआ है, बावन डिग्री दिया हुआ है। तो सिंपली यहाँ पे लोग यहाँ पे क्या करेंगे, बावन डिग्री लिख देंगे। उसके बाद यहाँ पे क्या होगा कि कोस मतलब बावन डिग्री से कोस बावन डिग्री कैंसिल हो जाएगा, तो आपको ऊपर में सिर्फ और सिर्फ क्या बचता है, दो बच्चा दो बचता है। इसीलिए यहाँ पे बी वाला ऑप्शन जो है ना बिल्कुल ही करेक्ट आंसर हो जाएगा। अब चलिए फ्रेंड देखते हैं यहाँ पे नेक्स्ट क्वेश्चन जो कि बहुत ही महत्वपूर्ण है, बोर्ड एग्जाम में गत वर्ष में काफी बार पूछा जा चुका है। प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस बैंक यहाँ पे हम पढ़ा रहे हैं डेली, तो आप देख सकते हैं, क्लास कर सकते हैं नौ बजे वाला। तो फ्रेंड प्रश्न ये है कि रक्त में आयरन की कमी से होने वाला रोग क्या है, ठीक है। अगर ब्लड में आयरन का कमी हो जाता है ना तो कौन सा डाइजीज होता है, यानी कि कौन सा बीमारी होता है। तो यहाँ पे ऑप्शन ए में आपको घेंगा रोग या फिर एनीमिया रोग या फिर रतौंधी रोग और ऑप्शन डी है मधुमेह रोग। तो फ्रेंड जब भी रक्त में आयरन की कमी हो जाता है ना तो एनीमिया रोग उत्पन्न होता है। कौन सा रोग उत्पन्न होता है, एनीमिया रोग। इसे आपको याद होना चाहिए। यहाँ पे बी वाला ऑप्शन जो है ना बिल्कुल ही करेक्ट आंसर हो जाएगा। और दोस्तों शरीर में आयोडीन की कमी से कौन सा रोग होता है? घेंगा रोग होता है, जिसे हम लोग ग्वाइटर भी कहते हैं, ठीक है। और विटामिन ए की कमी से कौन सा रोग होता है? रतौंधी रोग होता है। और एक प्रश्न पूछे आते हैं कि इंसुलिन की कमी से कौन सा रोग होता है दोस्तों? मधुमेह नामक रोग होता है, जिसको हम लोग क्या कहते हैं? डायबिटीज भी कहते हैं। अब चलिए फ्रेंड देखते हैं यहाँ पे नेक्स्ट क्वेश्चन जो कि बहुत ही महत्वपूर्ण है, बोर्ड एग्जाम हंड्रेड परसेंट ये भी प्रश्न जो ना पूछे जाएंगे सौ प्रतिशत। प्रश्न ये कराए कि गांधी जी शिक्षा को क्या उद्देश्य मानते हैं? तो यहाँ पे ऑप्शन ए में आपको नौकरी पाना, या फिर वैज्ञानिक बनना, या फिर चरित्र निर्माण, या फिर यांत्रिक दक्षता। तो फ्रेंड है गांधी जी शिक्षा को क्या उद्देश्य बनाते हैं, क्या उद्देश्य मानते हैं? तो चरित्र निर्माण का उद्देश्य मानते हैं, दर्जा देते हैं चरित्र निर्माण का, ठीक है। इसे आपको याद होना चाहिए। यहाँ पे सी वाला ऑप्शन जो है ना बिल्कुल ही करेक्ट आंसर हो जाएगा। अब चलिए फ्रेंड देखते हैं यहाँ पे दस नंबर प्रश्न जो कि बहुत ही महत्वपूर्ण है, साइंस का मोस्ट इंपोर्टेंट प्रश्न यह है, यह है कि हीलियम कैसा तत्व है। तो यहाँ पे ऑप्शन ए में आपको सक्रिय तत्व या फिर अक्रिय तत्व या फिर अक्रियाशील तत्व या फिर उदासीन तत्व। तो फ्रेंड यहाँ पे हीलियम का संकेत क्या होता है? एच ई होता है, ठीक है। तो ये हीलियम एक प्रकार का क्या होता है? अक्रिय तत्व होता है, क्योंकि ये हीलियम जो होता है ना सबसे हल्का गैस होता है। यहाँ पे बी वाला ऑप्शन जो है ना बिल्कुल ही करेक्ट आंसर हो जाएगा। अब चलिए फ्रेंड देखते हैं यहाँ पे अगला प्रश्न को देखिएगा जो कि बहुत ही महत्वपूर्ण है। प्रश्न ये कराए कि स्वामी दयानंद की शिक्षा किस भाषा से शुरू हुआ? तो यहाँ पे ऑप्शन ए में आपको संस्कृत भाषा से या फिर हिंदी भाषा से, और ऑप्शन सी अंग्रेजी भाषा से या फिर उर्दू भाषा से। तो फ्रेंड है स्वामी दयानंद की शिक्षा जो है किस भाषा से शुरू हुआ था? तो संस्कृत भाषा से शुरू हुआ था, इसे आपको याद होना चाहिए। यानी कि यहाँ पे ए वाला ऑप्शन जो है ना बिल्कुल ही करेक्ट आंसर हो जाएगा। अब आइए फ्रेंड देखते हैं यहाँ पे नेक्स्ट क्वेश्चन जो कि बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न बोर्ड एग्जाम में पूछे जाएंगे। प्रश्न एक रहा है कि राउरकेला लोहा इस्पात उद्योग कहाँ स्थित है, वही आपको बताना है, ठीक है। तो ऑप्शन ए में आपको बिहार में या फिर उड़ीसा में या फिर केरल में, और ऑप्शन डी है पंजाब में। तो फ्रेंड है राउरकेला इस्पात उद्योग जो है ना उड़ीसा में स्थित है, इसे आपको याद होना चाहिए दोस्तों। यानी कि यहाँ पे बी वाला ऑप्शन जो है ना दोस्तों बिल्कुल ही करेक्ट आंसर हो जाएगा। अब आइए फ्रेंड देखते हैं यहाँ पे तेरह नंबर प्रश्न को देखिएगा जो कि बोर्ड एग्जाम के लिए बहुत ही महत्वपूर्ण है और हंड्रेड परसेंट ये भी प्रश्न जो है ना पूछे ही जाएंगे। प्रश्न ये रहा है कि रक्त में कौन सा तत्व पाया जाता है? लल्लन टॉप प्रश्न है। तो यहाँ पे ऑप्शन ए में आपको चांदी या फिर तांबा या फिर लोह, और ऑप्शन डी में आपको दिया जिंक। तो फ्रेंड है रक्त में कौन सा तत्व पाया जाता है? तो लोह तत्व पाया जाता है, ठीक है। यहाँ पे सी वाला ऑप्शन जो है ना बिल्कुल ही करेक्ट आंसर हो जाएगा, बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न है। अब चलिए फ्रेंड देखते हैं यहाँ पे चौदह नंबर प्रश्न जो कि मैथ्स का प्रश्न है, ये भी प्रश्न जो है ना बहुत ही महत्वपूर्ण है, त्रिकोणमिति से लिया गया है। प्रश्न ये कराएगी यदि टेन थीटा बराबर रूट तीन हो तो थीटा का मान निकाले। काफी सिंपल प्रश्न है, जब भी इस तरह का वैल्यू दिया हुआ रहेगा ना तो सबसे पहले आपको यहाँ पे उतार लेना पड़ेगा। क्या दिया हुआ दोस्तों, यहाँ पे टेन थीटा का मान कितना दिया हुआ है, रूट तीन दिया हुआ, ठीक है। तो यहाँ पे पूछ रहा है कि ये थीटा का मान कितना होगा। तो चलिए हम लोग यहाँ पे क्या करेंगे, रूट तीन को जो ना हम लोग यहाँ पे थीटा में चेंज करेंगे। तो यहाँ पे क्या होगा कि टेन थीटा से टेन मतलब टेन से टेन कैंसिल हो जाएगा। चलिए फटाफट से हम लोग इसको चेंज कर देते हैं दोस्तों। यहाँ पे टेन थीटा है ना तो इसको ऐसे ही रहने दीजिए, आपको पता होना चाहिए कि यहाँ पे अगर टेबल आपको याद है ना तो रूट तीन कितने डिग्री के मान पे, थीटा में कितने डिग्री के मान पे रूट तीन होता है, तो टेन साठ डिग्री के मान पे रूट तीन होता है, ये आपको पता होना चाहिए। तो यहाँ पे क्या होगा दोस्तों, टेन से टेन कैंसिल हो जाएगा, उसके बाद यहाँ पे सिर्फ और सिर्फ क्या बचता है, थीटा का वैल्यू यहाँ पे साठ निकल के आता है, साठ डिग्री। इसीलिए यहाँ पे ए वाला ऑप्शन जो है ना बिल्कुल ही करेक्ट आंसर हो जाएगा। आशा करते हैं ये भी प्रश्न जो है ना आपको काफ़ी अच्छी तरीके से समझ में आ चुका होगा। इसलिए जो भी विद्यार्थी अभी तक वीडियो को लाइक नहीं किया ना तो प्लीज़ दोस्तों जल्दी से फटाफट से वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, ठीक है। और टेस्ट को शुरू से लेकर आखिरी तक ज़रूर देखिए दीजिएगा दोस्तों, क्योंकि यहाँ पे जो टेस्ट मतलब जो संडे को जो क्लास टेन के सभी सब्जेक्ट का मिक्स टेस्ट होते हैं ना, काफ़ी शानदार प्रश्न होते हैं। वैसे प्रश्न को मिक्स टेस्ट में सम्मिलित किया जाता है जो बोर्ड एग्जाम के लिए रामबाण साबित हो हो सकता है, यानी कि हंड्रेड परसेंट पूछे ही जाएंगे मिक्स टेस्ट से, ठीक है। और यहाँ पे आप अपने तैयारी को भी जा सकते हैं मिक्स मिक्स टेस्ट के द्वारा, इसलिए टेस्ट को शुरू से लेकर आखिरी तक ज़रूर दीजिएगा दोस्तों। और आपको यहाँ पे कोशिश करना है कि एक एक क्वेश्चन का आंसर लाइव चैट में या फिर कमेंट बॉक्स में कमेंट कर देना है, ठीक है। इससे हमको ये पता चलेगा कि आपका तैयारी काफ़ी अच्छी तरीके से चल रही है, ठीक है। देखते हैं यहाँ पे पंद्रह नंबर प्रश्न क्या करा है कि ग्रेफाइट होता है, तो यहाँ पे ऑप्शन ए में आपको दे विद्युत का सुचालक या फिर विद्युत का कुचालक या फिर दोनों, और ऑप्शन डी है इनमें से कोई नहीं। तो फ्रेंड आपको पता होना चाहिए ये ग्रेफाइट एक प्रकार का क्या होता है, अधातु होता है, ठीक है। ऐसे में जितने भी धातु होते हैं वो क्या होते हैं, इलेक्ट्रिक करंट का गुड कंडक्टर होते हैं, यानी कि विद्युत का सुचालक होते हैं। लेकिन ये ग्रेफाइट एक प्रकार का अधातु होते हुए भी ये विद्युत का क्या होते हैं दोस्तों, सुचालक होते हैं, ठीक है, क्योंकि ये ग्रेफाइट क्या है, अपवाद है, इसे आपको याद होना चाहिए। यानी कि यहाँ पे ए वाला ऑप्शन जो है बिल्कुल ही करेक्ट आंसर हो जाएगा। और दोस्तों ये जो ग्रेफाइट होते हैं ना, क्या होते हैं, कार्बन के अपरूप भी होते हैं। अब चलिए फ्रेंड देखते हैं यहाँ पे अगला प्रश्न है। तो फ्रेंड यहाँ पे सोलह नंबर प्रश्न क्या करा है कि टेन थीटा किसके बराबर होता है, तो यहाँ पे ऑप्शन ए में आपका दिया कोट नब्बे डिग्री माइनस थीटा के, या फिर सेक नब्बे डिग्री माइनस थीटा के, या फिर कोसेक नब्बे डिग्री माइनस थीटा के, या फिर कोस नब्बे डिग्री माइनस थीटा के। तो फ्रेंड ये जो टेन थीटा बराबर होते हैं ना, किसके बराबर होते हैं, कोट नब्बे डिग्री माइनस थीटा के बराबर होते हैं, ठीक है। यहाँ पे एन होगा, इसको यहाँ पे कर, कर दीजिएगा। तो यहाँ पे आपको बताना है कि टेन थीटा किसके बराबर होते हैं, तो कोट नब्बे डिग्री माइनस थीटा के बराबर होते हैं, यानी कि यहाँ पे ए वाला ऑप्शन जो है ना दोस्तों बिल्कुल ही करेक्ट आंसर हो जाएगा। अब आइए फ्रेंड देखते हैं यहाँ पे सत्रह नंबर प्रश्न जो कि बहुत ही महत्वपूर्ण है, बोर्ड एग्जाम में पूछे ही जाएंगे, क्योंकि गत वर्ष में दस बार से भी ज़्यादा बार पूछा जा चुका है ये सभी प्रश्न, इसलिए एक एक क्वेश्चन का आंसर कमेंट बॉक्स में कमेंट जरूर कीजिए दोस्तों। यहाँ पे हम बार बार आपको कह रहे हैं। तो प्रश्न एक रहा है कि सबसे अधिक गेहूं किस राज्य में होता है, बहुत ही सिंपल प्रश्न है, बहुत बार आपको बता चुके हैं। तो यहाँ पे ऑप्शन ए में आपको राजस्थान में, या फिर मध्य प्रदेश में, या फिर उत्तर प्रदेश में, या फिर बिहार में। तो फ्रेंड है सबसे अधिक गेहूं जो होते हैं ना उत्तर प्रदेश राज्य में होता है। कहाँ पे होता है, उत्तर प्रदेश यूपी में होता है, इसे आपको याद होना चाहिए। यहाँ पे सी वाला ऑप्शन जो है ना बिल्कुल ही करेक्ट आंसर हो जाएगा। और दोस्तों सबसे अधिक चावल किस राज्य में होता है, तो पश्चिम बंगाल राज्य में चावल का उत्पादन सबसे ज्यादा होता है। अब आइए फ्रेंड देखते हैं यहाँ पे नेक्स्ट क्वेश्चन जो कि बोर्ड एग्जाम के लिए बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न है, लल्लन टॉप प्रश्न है। प्रश्न एक रहा है कि भारत की अर्थव्यवस्था जर्जर हो गई है कैसे? तो यहाँ पे आपको बताना है कि भारत की अर्थव्यवस्था जर्जर हो गई है कैसे? तो यहाँ पे ऑप्शन ए में आपका दिया हुआ है अंग्रेजों की नीति के कारण या फिर जलवायु के कारण या फिर मजदूरों के कारण या फिर भूकंपों के के कारण। तो फ्रेंड भारत की जो अर्थव्यवस्था जर्जर हो गई है कैसे? अंग्रेजों की नीति के कारण जर्जर हो गई है दोस्तों, इसे आपको याद होना चाहिए। काफ़ी सिंपल प्रश्न है। यहाँ पे ए वाला ऑप्शन जो है ना बिल्कुल ही करेक्ट आंसर हो जाएगा। अब आइए फ्रेंड देखते हैं यहाँ पे उन्नीस नंबर प्रश्न को देखिएगा क्या करा है कि शरीर की, यहाँ पे आपको बताना है कि शरीर का उत्सर्जी पदार्थ कौन सा है, ठीक है। तो यहाँ पे ऑप्शन ए में आपको पीत या फिर यूरिया या फिर लार या फिर पेप्सिन। जिस प्रकार पेड़ पौधे का जो उत्सर्जी पदार्थ होते हैं वो क्या होते हैं आपका पता होना चाहिए, टैनिन होते हैं, ठीक है, टैनिन। उसी प्रकार यहाँ पे शरीर का उत्सर्जी पदार्थ क्या होते हैं, यूरिया होते हैं दोस्तों। क्या होते हैं, यूरिया। यहाँ पे बी वाला ऑप्शन जो है ना बिल्कुल ही करेक्ट आंसर हो जाएगा। अब चलिए फ्रेंड देखते हैं यहाँ पे नेक्स्ट क्वेश्चन जो कि बहुत ही महत्वपूर्ण है, क्या करा है कि ग्राम कचहरी का प्रधान कौन होता है। तो यहाँ पे आपको बताना है कि ग्राम कचहरी का प्रधान कौन होता है। तो यहाँ पे ऑप्शन ए में आपको मुखिया या फिर सचिव या फिर सरपंच या फिर समिति। तो फ्रेंड है ग्राम कचहरी का जो प्रधान होता है ना, सरपंच होता है, इसे आपको याद होना चाहिए। यहाँ पे सी वाला ऑप्शन जो है ना बिल्कुल ही करेक्ट आंसर हो जाएगा। अब आइए फ्रेंड देखते हैं यहाँ पे इक्कीस नंबर प्रश्न जो कि बहुत ही महत्वपूर्ण है। प्रश्न ये करा है कि गुरु नानक की रचनाओं को किसने संग्रह किया। तो यहाँ पे ऑप्शन ए में आपको दिया हुआ है गुरु अर्जुन देव ने या फिर गुरु नानक देव ने या फिर हरदयाल ने या फिर हरि ओम ने। तो फ्रेंड है गुरु नानक की रचनाओं को किसने संग्रह किया वही आपको बताना है। तो गुरु अर्जुन देव ने संग्रह किया दोस्तों, इसे आपको याद होना चाहिए। यानी कि यहाँ पे ए वाला ऑप्शन जो है ना बिल्कुल ही करेक्ट आंसर हो जाएगा। अब आइए फ्रेंड देखते हैं यहाँ पे 22 नंबर प्रश्न को देखिएगा जो कि बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न है। तो फ्रेंड प्रश्न ये करा है कि अरेबिका किस फसल की, मतलब यहाँ पे आपको बताना है कि अरेबिका किस फसल की उत्तम किस्म है, ठीक है। तो यहाँ पे ऑप्शन ए में आपको दे चाय की या फिर कहवा की या फिर गन्ना की या फिर तंबाकू की। तो फ्रेंड ये जो अरेबिका होते हैं ना, ये कहवा यानी कि कॉफ़ी फसल की उत्तम किस्म होता है, ठीक है। यहाँ पे बी वाला ऑप्शन जो है बिल्कुल ही करेक्ट आंसर हो जाएगा। कहवा को हम लोग क्या कहते हैं, कॉफ़ी भी कहते हैं। अब आइए फ्रेंड देखते हैं यहाँ पे अगला प्रश्न को देखिएगा जो कि बोर्ड एग्जाम के लिए बहुत ही महत्वपूर्ण है। तो फ्रेंड प्रश्न ये करा है कि अहिंसा दिवस किस तिथि को, मतलब किस दिन को मनाया जाता है, वही आपको बताना है। तो यहाँ पे ऑप्शन ए में आपको दो अक्टूबर को या फिर बीस जनवरी को या फिर पाँच अगस्त को या फिर पंद्रह अगस्त को। तो फ्रेंड है अहिंसा दिवस के रूप में जो मनाया जाता है ना, मतलब किस दिन को मनाया जाता है, दो अक्टूबर को मनाया जाता है। क्यों मनाया जाता है? क्योंकि इस दिन जो है ना दोस्तों गांधी जी जन्म हुए थे दो अक्टूबर को, ठीक है, यानी कि जन्म दिवस के रूप में अहिंसा दिवस को मनाया जाता है। यहाँ पे ए वाला ऑप्शन जो है ना बिल्कुल ही करेक्ट आंसर हो जाएगा। अब चलिए फ्रेंड देखते हैं यहाँ पे अगला प्रश्न को देखिएगा जो कि बहुत ही महत्वपूर्ण है, क्या कराए कि कोशिका में ऊर्जा किस रूप में संचित होता है? तो यहाँ पे ऑप्शन ए में आपको एटीपी के रूप में या फिर ग्लूकोज के रूप में या फिर डीडीपी के रूप में या फिर सुक्रोज के रूप में। तो फ्रेंड है कोशिका में जो ऊर्जा का जो मतलब रूप किस रूप में संचित होता है? तो एटीपी के रूप में संचित होता है, इसे आपको याद होना चाहिए। और दोस्तों एटीपी का फुल फॉर्म क्या होता है? एडिनोसाइन ट्राइफॉस्फेट होता है, ठीक है। एग्जाम में ये भी पूछे पूछे जा सकते हैं कि ग्लूकोज का आणविक सूत्र क्या होता है, C six H twelve O six होता है, इसे आपको याद होना चाहिए। अब आइए फ्रेंड देखते हैं यहाँ पे पच्चीस नंबर प्रश्न को देखिएगा, क्या कराए कि पंचायत का मुखिया बनना, बनने के लिए न्यूनतम उम्र क्या होनी चाहिए? काफ़ी महत्वपूर्ण प्रश्न है और ये बात जो है ना सभी को पता होना चाहिए दोस्तों। तो यहाँ पे ऑप्शन ए में आपको बीस वर्ष या फिर पच्चीस वर्ष या फिर इक्कीस वर्ष या फिर अठारह वर्ष। तो फ्रेंड है पंचायत का मुखिया बनने के लिए न्यूनतम उम्र क्या होना चाहिए? अठारह वर्ष होना चाहिए। यानी कि अगर आपका अठारह वर्ष हो जाता है ना तो आप चुनाव लड़ सकते हैं मुखिया में, ठीक है, इसे आपको याद होना चाहिए। यहाँ पे डी वाला ऑप्शन जो है ना बिल्कुल ही करेक्ट आंसर हो जाएगा। अब आइए फ्रेंड देखते हैं यहाँ पे नेक्स्ट क्वेश्चन क्या कराएगी, किस राज्य में सबसे अधिक चीनी मिल है? बहुत ही महत्वपूर्ण है। तो यहाँ पे ऑप्शन ए में आपको बिहार में या फिर झारखंड में या फिर उड़ीसा में या फिर यूपी यानी कि उत्तर प्रदेश में। तो फ्रेंड आपको बता देते हैं सबसे अधिक चीनी मिल जो है ना किस राज्य में है वही आपको बताना है, ठीक है। तो उत्तर प्रदेश में चीनी मिल सबसे ज़्यादा है क्योंकि यहाँ पे गन्ना का उत्पादन किया जाता है। यहाँ पे डी वाला ऑप्शन जो है ना बिल्कुल ही करेक्ट आंसर हो जाएगा। अब आइए फ्रेंड देखते हैं यहाँ पे अगला प्रश्न को देखिएगा क्या कराए कि किस प्रकार के श्वसन में अधिक ऊर्जा मुक्त होता है। तो यहाँ पे ऑप्शन ए में आपको दिया वायवीय श्वसन में या फिर अवायवीय श्वसन में या फिर दोनों में या फिर इनमें से कोई नहीं। तो फ्रेंड आपको बता देते हैं वायवीय श्वसन में ना अधिक ऊर्जा मुक्त होती है। और दोस्तों ये जो वायवीय श्वसन होती है ना ऑक्सीजन की उपस्थिति में संपन्न होती है, इसे आपको याद होना चाहिए। यहाँ पे ए वाला ऑप्शन जो है ना बिल्कुल ही करेक्ट आंसर हो जाएगा। अब चलिए फ्रेंड देखते हैं यहाँ पे अट्ठाईस नंबर प्रश्न को देखिएगा जो कि बोर्ड एग्जाम के लिए बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न है। तो फ्रेंड प्रश्न ये कराए कि सरलतम हाइड्रोकार्बन निम्न में से कौन है। तो यहाँ पे आपको बताना है कि सरलतम हाइड्रोकार्बन निम्न में से कौन है। तो यहाँ पे ऑप्शन ए में आपको मीथेन या फिर इथेन या फिर प्रोपेन या फिर ब्यूटेन। तो यहाँ पे जो सबसे सरलतम हाइड्रोकार्बन होते हैं ना दोस्तों क्या होते हैं, मीथेन होते हैं। और हाइड्रोकार्बन क्या होते हैं, जो हाइड्रोजन और कार्बन दोनों मिलकर बनते हैं उसी को हम लोग क्या कहते हैं, आ, मतलब हाइड्रोकार्बन कहते हैं। जैसे कि यहाँ पे मीथेन का आणविक सूत्र क्या होता है दोस्तों, सी एच फोर होता है। यहाँ पे कार्बन का एक अणु होता है तो यहाँ पे हाइड्रोजन का चार अणु होता है। ये दोनों मिल करके क्या बनाते हैं, मीथेन बनाते हैं। यहाँ पे ए वाला ऑप्शन जो है ना बिल्कुल ही करेक्ट आंसर हो जाएगा। अब चलिए फ्रेंड देखते हैं यहाँ पे नेक्स्ट क्वेश्चन जो कि बहुत ही महत्वपूर्ण है। क्या कराए कि सबसे अधिक तन्य धातु कौन सा है, बहुत ही महत्वपूर्ण है। तो यहाँ पे ऑप्शन ए में आपको चांदी या फिर तांबा या फिर एल्यूमिनियम या फिर सोना। तो फ्रेंड है सबसे अधिक जो तन्य धातु है ना कौन है, सोना है। क्यों है सोना? क्योंकि यहाँ पे अगर आप एक ग्राम सोना लेते हैं ना तो आप लगभग दो किलोमीटर लंबा तार खींच सकते हैं, इसलिए सोना क्या होते हैं, सबसे अधिक तन्य होते हैं। यहाँ पे डी वाला ऑप्शन जो है ना बिल्कुल ही करेक्ट आंसर हो जाएगा।
अब आइए फ्रेंड देखते हैं यहाँ पे तीस नंबर प्रश्न जो कि बहुत ही महत्वपूर्ण है। टेस्ट का लास्ट प्रश्न का आंसर आपको धमाकेदार जल्दी से फटाफट से बता देना है, क्योंकि ये जो तीस मोस्ट इंपोर्टेंट है, सभी सब्जेक्ट का जो मिक्स क्वेश्चन बताया ना, ये सभी प्रश्न बोर्ड एग्जाम में हंड्रेड परसेंट सौ प्रतिशत देखने को मिलेगा। इसलिए एक एक क्वेश्चन का आंसर आपको लाइव चैट में कमेंट बॉक्स में कमेंट कर देना है, ठीक है। तो प्रश्न एक रहा है कि पटना नगर के मतलब पटना नगर निगम के प्रधान को क्या कहा जाता है? तो यहाँ पे ऑप्शन ए में आपको तो महापौर या फिर नगर प्रधान सचिव या फिर नगर सचिव या फिर इनमें से कोई नहीं। तो फ्रेंड है पटना नगर निगम के प्रधान को क्या कहते हैं? महापौर कहते हैं। यानी कि यहाँ पे ए वाला ऑप्शन जो है ना दोस्तों बिल्कुल ही करेक्ट आंसर हो जाएगा। अब आइए फ्रेंड देखते हैं यहाँ पे आज का एस डब्ल्यू क्वेश्चन जो कि स्पेशली आपके लिए यहाँ पे चुना गया है, और आप ये भी हमें बताइए कि ये तीस परसेंट में से आपको पहले से कितना परसेंट का सही और सटीक आंसर आता है, यानी कि कितना परसेंट आप यहाँ पे आंसर दे पाए। यानी कि तीस मिनट से अगर आप पच्चीस क्वेश्चन का अच्छी तरह से आंसर दे देते हैं ना तो हम समझ जाएंगे कि आपका तैयारी जो है ना काफ़ी अच्छी तरीके से चल रही है। और दोस्तों जो भी विद्यार्थी हमारे व्हाट्सएप ग्रुप में जुड़ना चाहते हैं तो व्हाट्सएप नंबर ले लीजिए सिक्स टू जीरो सिक्स है zero seven six five six nine, ठीक है। व्हाट्सएप ग्रुप में जुड़ जाइए, आपको जो है ना पीडीएफ वगैरह नोट्स वगैरह बिल्कुल फ्री में मिलेगा। और एग्जाम से पहले आपको कुछ देने वाले हैं, जब आपको फाइनल एग्जाम होगा तो सब कुछ आपको फ्री ऑफ कॉस्ट मिलेगा, ठीक है। और इनके साथ साथ एच डब्ल्यू क्वेश्चन का आंसर जल्दी से आप फटाफट से हमें कमेंट करके बताइए। तो यहाँ पे प्रश्न ये है कि नर युग्मक और मादा युग्मक के संयोजन से क्या बनता है, ठीक है। तो यहाँ पे चार ऑप्शन से इसका जो भी राइट आंसर लगता है ना जल्दी से फटाफट से आप हमें कमेंट करके जरूर बताइएगा। और जो भी विद्यार्थी अभी तक वीडियो को लाइक नहीं किया ना तो प्लीज़ दोस्तों जल्दी से फटाफट से वीडियो को लाइक कर दीजिएगा। और चैनल को अभी तक आप सब्सक्राइब नहीं किए हैं ना तो प्लीज़ दोस्तों चैनल को भी सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस करके जो है ना ऑल पर जरूर सेलेक्ट कर लीजिएगा, ठीक है। तो यहाँ पे फिर मिलते हैं यहाँ पे अगले क्लास में, आज के लिए इतना ही, थैंक यू। तो यहाँ पे इसका कमेंट बॉक्स में कमेंट जरूर बताइए एस डब्ल्यू क्वेश्चन का आंसर क्या होगा, ठीक है। तो फिर मिलते हैं यहाँ पे अगले क्लास में दोस्तों, थैंक यू।